कल मकर संकरांती है खुश लोगोंने आज मनाई है पर कल है मकर संकरांती तो मकर संकरांती कल वड़िया सबेरे तिल से सनान करना आप लोग तिल पानी में ठोड़ा सफेध तिल तिल समस्ते है ना कल तिल दान करने का तिल से सनान करने का जो भी दान करो संग में तिल जरूर रखना कल के दान में कहते हैं कि जो तिल दान करता है उसके पाप तिल के समान हो करके समाप्त हो जाते हैं कल मकर शंकरांती है आप जरूर अपने मन में ये संकल पिलो कि आप इस पावन पर्म में अपनी कमाई का कुछ हिस्सा परोकार से जोड़ेंगे कि धर्म से जोड़ेंगे कल तिल से पानी में नहाते समय छोड़ा उस पानी में चार छे तिल के दाने ही सही प्ला सा तिल जरूर तिल के लड़ू को कल खाईएगा भोग लगाईएगा भगवान जी को तिल का खुब बढ़िया कि कल हो सके तो यमना जी में शनान कीजिए ग नहीं तो फिर घर में बाल्टी में तिल कि इसना अंदान की महिमा है कल किसी भूखे को अब यह मकर संक्रांती आज भी है कुछ लोगों ने आज रखी है तो आज भी मकर संक्रांती है पर उदिया तिथी कि अकॉडिंग कल है आज भी मकर संक्रांती आज भी और कल भी तो आप दान पुन्य अपने जीवन के कुछ हिस्से को पर उपकार में लगाना सेवा से जोड़ना सुंदर तिथियां है और गवदान अन्यदाने वाले के घर भगवान ही कभी न कभी लेने के लिए आ जाते हैं देने का भाव रखिये अच्छा देने वाला बड़ा होता है कि लेने वाला बोलो देने वाला तो भगवान ने आपको दिया की नहीं तो जब आपको दिया है तो फिर आप क्यों नहीं देते सो रुपए में भले दो रुपए जब वो सो रुपए में दो रुपए तीन रुपए यदि किसी भूखे के भोजन में खर्च होगा किसी की जरुरतों को पूरी करने में खर्च होगा यदि आप इन्हें वरत्धमाओं को दें तो आपका धन सुद्ध होगा की नहीं और इन बे सहारा माओं को सहारा भी मिल जाएगा इसलिए सहारा बनना चाहिए जिस लायक आप हैं सहारा जरूर बनना क्योंकि भगवान ने जो आपको धन दिया है वो पूरा आपके लिए नहीं है सौ रुपए में दो रुपए लगा दोगे सेवा में तो अंठाननवे रुपए आपके लिए बढ़िया होगा उससे आप सुखी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, निरोगी रहेंगे और वो दो रुपए भी आप चाहेंगे आपके हम भो भी उड़ा जाए खा लें तो फिर वो आपको निन्यानवे अंठानवे रुपए भी ठीक पचेंगे नहीं कमाई का हिस्सा सबको मुझे भी दान धरम से जुड़ना है और मैं भी अपने जीवन की कमाई का प्रतेक जो कुछ है सेवा के लिए हुआ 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 है